हेलो गाईज, सुबे के साड़े आठ बज रहे हैं, और मैं तो छे बज़े उड़ गया था, so कुछ काम था, उसको मैं कर रहा था, तो मैं आपको कुछ चीज दिखाना चाहरा हूँ, तो क्या आप देखेंगे, मैं कुछ चीज दिखाना चाहरा हूँ, आप बने रहें, मैं द कौन है ये, ये कौन है, परदा उठा के ये देखिए, ये देखिए, अनाया को देखिए, किस तरीके से सो रही है, ए अनाया, बबु गुद मॉनिंग, गुद मॉनिंग अनाया, ए अनाया, ए बबु, उठो, देखेंगे, बिल्कुल हिल नी रही है, बबु इतनी नीदा र करई नाये नाये और से ङसे कैसे सुरुथ है दग करके बहुत अच्छे से सो लिये बाव ौध भाब्ज़ा बाव। यह अनाया, अनाया, यह बाबू, उटो, अच्छा, मुह कर ली देखिए, बोल लिए मत जगाओ मुझे, बाबू, ओ, डिश्टरब किया, पापा ने डिश्टरब किया, उट जाओ, उटो, तो गाइस देखिए, कम से कम दो तीन बार यह रात को उटती है, और रात को, करीबन दो वजे सोई, सुबह छे वजे, जब यह रोई, तो मैं उठा, फिर इसकी ममी ने इसको दूद पिलाया, तो अभी फिर यह आराम से सो रही है, तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, काफी ठंड हो चुकी है, और तो इसलिए हम इसको अच्छे से, देखिए, नीचे इसका य एक ब्लैंकेट के उपर रखते हैं, क्योंकि काफी ठंडा है, उसको यह भी हुड भी पैनाया है, और उपर से फिर यह जो दो यह ब्लैंकेट्स और यह ब्लैंकेट्स भी हम इसके उपर देते हैं, कवर करते हैं, और जब यह रोती है, जब यह रोती है, तो हम इसको ऐसे, ऐसे करके जूला जूलाते हैं तो फिर ये अच्छे से सो जाती हैं। क्यांकि अगर हम लोग यहां पे अपने साथ सुलाते तो काफ़ी डर हमें रहता है कि कहीं हमारा पैर ना लगें कहीं हम इसको दबाएं ना तो काफी डर हम लोग डरते दे तो इसलिए यह जूला भी इसके चाचा ने इसके लिए गिफ्ट किया था और हमने मगाए था सो अभी वो अच्छे से इसमें और इसको आदत पढ़ी है इसको लगता ही कि मेरा ही बैल्डे कि किस तरह से सो रही है बबु उठ जाओ बबु उठो उठो ना उठो उठो बच्चा उठ जाओ उठ जाओ नहीं उठना है डिश्टब की वापनें, उटो, उट जो बाबू, नहीं उठेगा, अनाय चलो दूप से इकने चले, आओ, चलो, आवगी? अले ले ले ले, ले ले ले, ले ले, घुश्या आ ग्या, नहीं जाना है, नहीं जाना है, sustainable उसको गुश्जा आ रहा है, उसको अभी भी सोना है देखिए उसने आखें नहीं खोली है अभी तक आजो अनाया गुन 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 एनाया देखिए सो गई उसका बिल्कुल भी उठने का इरादा नहीं है तो यही है फ्रेंट्स सर्दियां हैं तो अपने बच्चों को काफी ध्यान रखिए प्रोटेक्ट कीजिए अच्छे से कपड़े पहनाएं और धूप जरूर दिखाएं जब जब धूप आती है तो उससे काफी बच्चों को अच्छा लगता है तो मैं अभी अनाया को धूप में ले करके जाओंगा वो चाहा तो नहीं रहें लेकिन दूप में रखेंगे तो उसके लिए भी विटामिन डी मिलेगा और उसके लिए भी काफी अच्छा होगा और नहीं तो काफी सिकुड़ी जाती है दिन बर फिर धूप चली जाएगी तो फिर दिक्कत हो जागी मानाया उसको थोड़ी सी और घहलब बी होगई है नाक में अाव बाभू क्या हो गया ऑक्या हो गया बच्छे को पापकणि डिस्टन कियां अरे-अरे-अले-अले-अले-अले-अले-ए-ई- substitution always मैं अनाया को बाहर ले करके जाता हूँ उसको धूप में थोड़ा सा रखते हैं 10 से 15 मिनिट तो काफी अच्छा उसको हो जागा विटामिन डीवी मिल जाएगा और धूप भी उसे एक लेगी सुभे सुभे की आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करें विशेज करके अनाया का भी एक चैनल हमने बनाया है अनाया के शॉट्स वीडियो आते हैं तो आप उसको भी चेक आउट करें लाइक करें सब्सक्राइब करें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिं प्यार हमें विशेज करके हमारी बेटी को इसी तरह से देते रहें तब तक जब तक दुबारा हम वीडियो अप्लोड करते हैं तब तक के लिए बाइग